चलो दोस्तों, आज बनाते हैं हम रेस्टोरेंट जैसी kadai pakoda रेसिपी। बहुत ही अच्छी बन करके तैयार होती है। आप भी ज़रूर घर पर बनाएँ, मेरे तरीके से फटाफट से बनकर तैयार हो जाती हैं। ये दोस्तों, इधर हमने बेसन लिया है। आप कम या ज़्यादा बेसन कर सकते हैं। और इसमें हमने पानी डाल करके इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा पानी ना डालेंगे, हम इसको पकोड़े के लिए तैयार करेंगे बैटर को। और दोस्तों, इसमें हम अब डालते हैं नमक, हल्दी और बेकिंग सोडा। ये हमने चुटकी भर हल्दी और चुटकी भर बेकिंग सोडा और नमक स्वाद अनुसार डाल दिया है। कुछ डाल दिया हमने हरी मिर्च, थोड़ी डालेंगे प्याज और हरा धनिया। इनको सभी को हम मिक्स कर लेंगे। और दोस्तों, इधर हम चलते हैं गैस की तरफ। ये हमने कढ़ाई रखी है, इसमें डाल दिया हमने ऑयल। ऑयल रखेंगे इतना ताकि हमारे पकोड़े आधे ऊपर रहें, आधे ऑयल के अंदर। और दोस्तों, हमारा ऑयल गर्म हो गया है, हमने पकोड़े छोड़े बनाए डाल दिए इसके अंदर। ये देखिए हमारे पकोड़े पक रहे हैं, हमारे पकोड़े पक करके तैयार हो गए हैं। हम इनको फटाफट से निकाल लेंगे। सभी पकोड़े इस प्रकार हम तल कर के अलग निकाल लेंगे। इधर हम लेते हैं मिक्सी का जार और दोस्तों दो चम्मच के करीब डालेंगे हम इसमें बेसन और थोड़ा डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, चुटकी भर हींग, चुटकी से थोड़ी ज़्यादा, और थोड़ा गरम मसाला, थोड़ा धनिया पाउडर पिसा हुआ, और ये डाल दिया हमने दही ताज़ा, ज़्यादा खट्टा नहीं है ये। ये हमने घोल बना लिया है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया घोल बन करके तैयार हुआ है। इधर हम गैस की तरफ चलते हैं। हमने ऑयल के अंदर ऑयल गरम किया हुआ था एक चम्मच के करीब, जो हमारा बचा हुआ था उसमें हमने लहसुन, हरी मिर्च और प्याज डाल दिए हैं। इनको हम सुनहरे होने तक पकाएंगे। थोड़ा जीरा भी डाल देंगे। ये डाल दिया हमने कड़ी पत्ते। ये देखिए हमारा मटेरियल बन करके पक करके तैयार हो गया। इधर डाल दिया हमने अपना बेसन वाला घोल और इसको एक उबाल तक हम फटाफट जल्दी जल्दी से इसको घुमाते रहेंगे ताकि हमारी दही फटे ना। दोस्तों, मेरी वीडियो थोड़ी जल्दी और छोटी बनती है, मैं ज़्यादा टाइम नहीं लेता। ये दोस्तों हमारा उबाल आ गया है। इसी प्रकार से हम कढ़ी को पकाएंगे और बीच बीच में इसके साइड में जो मलाई आती है इसको हम चमचे की मात सहायता से छुटा करके बीच में कर देंगे। ये लीजिए दोस्तों, हमारी कढ़ी पक करके तैयार हो गई है। और दोस्तों अब आती है हमारी बारी पकौड़ों की। हम अपने सभी पकौड़े इसमें डाल देंगे। और दोस्तों देखिए हमारे पकौड़े धीरे धीरे कढ़ी का सारा पानी अपने अंदर पी रहे हैं।
और दोस्तों इधर हमने लिए एक कटोरी कटोरी के अंदर एक चम्मच डाला हमने ऑयल, ये डाल दिया हमने थोड़ा अजवाइन तड़का लगाने के लिए, तीन डाली हमने लाल मिर्च, थोड़ी डाली है हमने कश्मीरी लाल मिर्च पिसी हुई, और ये हमने अपनी कढ़ी के अंदर डाल दिया है। हमारी कढ़ी बन करके तैयार है दोस्तों। मेरी वीडियो कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताना, लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। धनिया डाल दिया है दोस्तों, नमस्कार।